पिट्टू बैग में लेकार आ रहे थे लाखों का गांजा पुलिस ने किया गिरफ्तार जबलपुर के गड़ा थानाच शेत्र में गांजा की तसकरी करते तेन युवकों को गिरफ्तार किया गया आरोपी के कबजे से 9 किलो गांजा बरामत किया गया है इसका मूली लगभग 1,80,000 रुप है मामले में क्राइम ब्रांच और गड़ा पुलिस ने सेनक्तु कारवाई की है गड़ा थाना प्रभारी निलेज दोरे के अरुसार देराट गड़ा थाना चेत्र में क्राइम ब्रांच और थाना पुलिस संदिकदों की जाच कर रही थी तबी धनमंत्री नगर की ओर से आ रहे तीन युव को को मेडिकल कॉलिज के मर्चुरी द्वार पर रुखा गया तीनों युवा पिट्टू बैक टांगे हुए थे पूस्ताश करते ही चक्मा दे कर भागने का प्रयास करने लगे इस पर तीनों के पिट्टू बैक खोड़कर जाचे गए तो उसके अंदर से गांजा रखा मिला जिसे जब्त कर लिया गया गांजा तसकरी के आरोपियों को गिरफतार करते हुए आरोपियों के विरोद एंडी पियस एक के तहट मामला पंजीवत किया गया इस पर दारतों का दंदा कर रहे हैं उनको चिनित करके उनके विद्ध प्रभावी कारवई करना है इसी तारत्रम में कल मुर्विर के दौरा जानकारी प्रातिवी की तीन लोग पीर के बीचे पिठ्टू लात के घूम रहे हैं और उनके पास गांजा है इस सुचना पर क्र और ठाना गड़ा की टीम के तोरह सेंग तुरूप से कारवाई की गई तीन लोगों को अभिरक्षा में लिया गया था जिनके पास से लगबक 9 लो गांजा मिला है और जिसमें से एक आरूपी एक आरूपी केलास चौधरी चाय आदव और अनिल पटेल हैं जिसमें केलास च रिकाड के समन में चाल्मेंट की जा रहे हैं